नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका इस सब्सक्राइब में वीडियो को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबैक है कोई सजेसिंगे तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर रता ही है अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ् यही नमबर है हमारे सिर्फ जहां पर कॉल या वाट्टेप कर सकते हैं इस्टाग्राम पर पे जरूर कर लेजेगा इस्टडी पॉर सिविल्स है सारे कोईशन अटेम्ट करिया और इसको अपना तुरंद कमेंट करके बता ही नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टड को जोइन करना चाहते हैं तो आप यह दो नमबर दिये गए हैं यहाँ पर आप कॉल या वर्ट्सप कर सकते हैं तो आए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रस्ट नहीं सूची वन को सूची टू से सुमेरित कीजिए आपके सामने चार युद्धा ब्यास दिये गए हैं उनको सही सुमेरित करना है बजजप्रहार गरुडशक्ती बोंगो सागर वीर गार्जियन बजजप्रहार जो है भारत और अमेरिका बीच आजित किया जाता है इसका जो सही सुमेरित होगा वह होगा आपका 4, 2, 3, 1 तो इसका option D जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा इसका sunscreen देख लेते हैं कौन-कौन सा sunscreen आयुद किया गया था हाली में तो वज्र प्रहर का जो 13th sunscreen था यह हिमाचल प्रदेश में आयुद किया गया था 2022 में और गरूड सक्ति का आठवा संस्क्रंड 2022 में आयुद किया गया था बोंगो सागर का यह आपका 13th sunscreen आयुद किया था 2022 में और हाली में जो है बीर गार्जिन आयुद किया गया था भारत वा जापान के बीच यह जन्वडी 2023 में जन्वडी 2023 में दोनों देशों की जो है, वाई सुना ने भाग लिया था, बेर गार्जिन युद्धा ब्यास में, तो इसका option D जो हो जाएगा, वह सही हो जाएगा, देखते हैं अगला प्रेस्ट हम लोग, खाली में हुए बिसपोर्ट के कारण, चर्चा में रहा, किला हुआ जोला मुखी, किस देश में इस्तित है, अमेरिका, रूस, फ्रांस, इरान, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, वह हो जाएगा आपका option A, अमेरिका में, किला हुआ जोला मुखी जो है, यह अमेरिका के पर इस्तित है, और हाली में जो है, इसमें बिसपोर्ट हुआ है, इसी के कारण, यह जोला मुखी जो है, खबरों में थी, अगला देखते हैं, इसमें भारत की रैंकिंग क्या है, आपको यह बताना है, 120, 126, 128, 131, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, वह हो जाएगा आपका option B, 126, विसपोर्ट हुआ है, भारत की जो रैंक है, वह 126 है, और इसमें जो है, कुल 137 देशों में 126 रैंक है, और यही जो है, रैंकिंग थी, वह 136 थी, कितनी 136 और इसमें जो है, कुल 146 देश थे, 146 देशों में जो फारत की रैंकिंग थी, वह 136 थी, 2022 में, और 2023 में जो है, वह 137 देशों में, इसमें 126 है, इसका option B, जो हो जाएगा, वह सही हो जाएगा, अगला देखते हैं, निम्न में से, किसने उत्तर प्रदेश राजिक के राजिपाल का पद कभी नहीं समाला है, इने से, इन चारों में से, कौन उत्तर प्रदेश के राजिपाल नहीं रहे हैं, उनको आपको बताना है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आप्शन ए श्री चंद्र भानु गुपता यह जो है उत्तर प्रदेश के राजपाल नहीं रहे हैं और तीनों लोग जो है बाकी यह उत्तर प्रदेश के राजपाल रहे हैं और उत्तर प्रदेश के जो वर्तमान राजपाल है वह आनंदी वेन पटेल जी है भारत के समविदान अनुच्छेद 153 में कहा गया है कि प्रतेक राजपाल में एक प्रतेक राजपाल होगा किस में कह 233 अनुच्छेद में है अगला कुशन देखते हैं हम लोग आरल सागर निम्न में से किस देश के बीच इस्तित है रूस यूकरेन उजबेकिस्तान कजाकिस्तान आर्मेनिया कजाकिस्तान इराग चीन इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन भी में देख सकते हैं यह आपका कजाकिस्तान है और यह रहाब आपका हुजबेकिस्तान और यह रहा आपका अरलसागर जो है या एक खारे पानी के ढही ज्यूंत्गोर्केननलोर चाहत्व करने ही ओप्शन देखते हैं छीन वह बैंगलोर में किया गया था और वहीं पर एक वाईसिना इस्टेशन है एहलंका वहाँ पर इसका आयजन किया गया इसकी जो थीम रखी गए थी The Runway to Billion Opportunities इसकी थीम थी Defense Expo 2022 का आयजन जो किया गया था वह गुजरात के गांधी नगर में किया गया था इसको भी आप लोग याद रखिएगा अगला कुशन देखते हैं उत्तरपदेश राज में निम्न में से किस लोका युक्त का कारेकाल सरवादिक रहा है आपके सामने चार लोका युक्तों के नाम दिए गए हैं इन में से किस का कारेकाल सरवादिक रहा है आपको ये बताना ह जनवरी 2016 तक इनका कारेकाल था। लोकायुक्त का जो कारेकाल था पहले वह छे साल का था और इसे 2012 में इसे बढ़ाकर आठ साल कर दिया गया। उत्तर प्रदेश के पहले जो लोका युग थे वह विसंबर दयाल थे और उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश लोका युग अधियम जो पारित किया गया था यह 1975 में किया गया था 1975 में और वर्तमान जो उत्तर प्रदेश के लोका युग थे वह संजय मिस्राजी है इसका option C जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा अगला कुशन देखते हैं लोग नमलकित में से कौन सा यूग में? सही सुमेरित नहीं है बाबा नामा अकबर साजहा नामा इनायत खान हुमाईउ नामा हुमाईउ तुझो के जहांगीरी जहांगीर तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका option B option C हुमायों नामा जो है वह हुमायों के पुष्टक नहीं है इसकी जो रचना किये थे वह गुलबदन बेगम ने किया था यह जो है option C आज सुमेलित है बाकि तीनों जो है वह सुमेलित है अगला दिखते हैं किसी ग्राम पंचायत द्वारा उप प्रधान को पद से हटाने के लिए कम से कम कितने पंचायत सदस्यों का समर्थन आवस्यक है एक बटे चार, एक बटे दो, एक बटे तीन, दो बटे तीन तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका उप्शन दी दो बटे तीन का समर्थन आवस्यक है उप परधान को हटाने के लिए इसका उप्शन दी सही हो जाएगा अगला कॉसन देखते हैं हम लो भारत में महारतन कंपणियों की संख्या कितनी है ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका उप्शन बी, बारा वरतमार में भारत में कुल बारा महारतन कंपणियां है और बरहामी जो महारतन कंपणी बनी है वह REC बनी है REC बनी है महारतन कंपणी और हाली में जो है अप्रेल में ही रेलवे कंपणी RVNL को जो है नौरतन कंपणी का दर्जा दिया गया है और या जो है तेरहमी नौरतन कंपणी बनी है तो यानि महारतने कंपणियों के संक्या जो भारत में वह 12 है और 13 जो है नौरतने कंपणिया है अगला कोशन देखते हम लोग किसी विधान सभा में भारत के सम्विधान के अनुसार कम से कम और अधिक से अधिक कितने सदक्स से हो सकते है आप के सामने चार ओप्सanut दिया गया है औपषन पढ़ लिजीह इससका जो जाए आपका सतरी हो जाएगा आपका ऑप्सisión डी शाट से कम नहीं हो सकते और 500 से अधिक नहीं हो सकते इसका वाप्सन डी जो हो जाएगा अगला कोशन देखते हम लोग खेलो इंडिया यूथ गेम दो जार तेस में सीर्स के राजों का कौन सा यूगम सही है आपको ये बताना है आपको सामने चार आप्सन है आप्सन पढ़ लीजे इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका आप्सन सी महाराश्ट हर्याना मध्यपदेश सरवादिक खेलो इंडिया यूद गेम्स में जो है सरवादिक पदक जो जीते थे वह महाराश्टे जीता था और इसने कुल कितने 161 पदक जीता था तो इसका ओप्सन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा अगला देखते हैं मानो रक्त में पलाजमा की लगभग कितनी मात्रा होती है 26-30 प्रिस्ट 55-60 प्रिस्ट 77-75 प्रिस्ट 80-85 प्रिस्ट तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका वह हो जाएगा ओप्सन बी 55-60 प् आपके सामने तीन रचना यह दी गई है इन में कौन सी रचना क्रिष्र देव राय ने संस्कित में की है उसको आपको बताना है अमुक्त माल्दा मदालसा चरित जामवती कल्यानम तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वहो जाएगा ऑपस Cake D दो और न रचना संस्कित में है और आमुक्त जो है यह वह वह सखहरा में है इसका option B जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा अगला question देखते हम लोग उत्तर प्रदेश वन निगम कब अस्थापित किया गया आपके सामने चार option है 25 नॉबंबर 1974 25 नॉबंबर 1975 25 नॉबंबर 1976 25 नॉबंबर 1977 तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो अगला question देखते हम लोग मालवा गुजरात महराष्ट कि सासक ने पहली बार जीता हर्ज असकंद गुप्त विक्रमादेत चंद गुप्त मौर तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका option D चंद गुप्त मौर ने जो है पहली बार मालवा गुजरात और महरा अटली ग्लेड इस्टोन तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका option B पामर्टन जो था वह ब्रिटेन का पधान मंतरी था अठार सो सतावन विद्रों के समय तो इसका option B जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा अगला question देखते हम लोग दो statement दिया गया है इसमें कौन सा statement सही है आपको यह बताना है भारत का सबसे गहरा बंदरगा जो है विशा का पटनम है यह सही statement है कांडला एक जोरी बंदरगा है यह भी statement सही है त्यानी इसका दोनों कथन सही है तो option C जो होगा वह सही हो जाएगा कांडला जोरी बंदरगा आपके सामने चार राजवन्स दिये गए हैं इनको जो है उनके संस्थापक के साथ सुमिलित करना है संगम राजवन्स के संस्थापक थे हरियर योंग भुक्का थे सालू राजवन्स के संस्थापक जो थे वह आपके नर्सिंग थे और तुलू राजवन्स के संस्थापक जो थे वह आपके बीर नर्सिंग रहा है थे और अरावीडू राजवन्स के जो संस्थापक थे वह तिरूमल थे तो एक, चार, तीन, दो एक, चार, तीन, दो यानि इसका A option जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा अगला कॉशन देखते हम लोग सूची 1 को सूची 2 से सुमिरित करना है भारती समिदान में जो है दुई सदनी ब्योस्था जो है वह ब्रिटेन के समिदान से लिए गई है मौलिक अधिकार जो है वह अमेरिकी समिदान से लिए गया है राज्य निती लिदेशक सिधान्द जो है वह आईरिस समिदान से लिए गया है और समवर्ती सूची जो है वह अस्टेलिया समिदान से लिए गया है तो इसका जो सही आंसर हो जायेगा, वह हो जायेगा आपका option B, 1234, इसका option B जो है, वह सही हो जायेगा, अगलक कोई सुन देखते हैं लोग, परदान मंतरी द्वारा, परदान मंतरी नरिन्द मोधी द्वारा, हाली में भारत का प्रथम एक एक करित, smart green field city का उधगाटन कहां क किया गया आपको यह बताना राची में बोपाल में नया रायपूर में बिलाश्पूर में तो इसका ज़िए आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका option C नया रायपूर में भारत का परतम एक एक करित Smart green field city का उद्घाटन किया है और नया रायपूर जो है वह च्छतिस